नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AB TECH में। दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती 2021, जिसकी परीक्षा आज 17 अक्टूबर को संपन्न हुई है, इसकी आंसर की। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आए थे Math & Science से संबंधित, उन सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ठीक है, एक एक करके सारी चीज़ें देखेंगे। ये हमारे पास सेट ए है, बाकी अगर आपके पास कोई दूसरा सेट है तो आगे पीछे क्वेश्चंस होंगे, उनको आप लोग देख लीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि चार कोष्ठी हृदय पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पक्षी व स्तनधारी में। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। सेकंड क्वेश्चन है, स्तनधारी वर्ग के निम्न में से कौन से जो गण के सभी जीव पूर्ण रूप से जलीय होते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा बावन का, वो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री होगा, सीटेसिया। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए 53, नाखून, पंजा, खुर और सींग किससे बने होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, एपिडर्मिस। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन मनुष्य में रक्त का थक्का जमने के लिए जिम्मेदार है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा विटामिन के, ऑप्शन थ्री करेक्ट है। क्वेश्चन 55 देखिए, खुदाई करने की आदत वाले जीव निम्न अनुकूलन दर्शाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर, खननी अनुकूलन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, ई एल I S A का कार्य सिद्धांत है, छप्पन है, इसका करेक्ट आंसर होगा एंटीजन एंटीबॉडी परस्पर क्रिया। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। लिखा बीटी टॉक्सिन जीन का कोड क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा क्राई। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्न में से किस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं है? तो ऑक्सीजन की आवश्यकता किसमें से नहीं होती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रकाश संश्लेषण में। प्रकाश संश्लेषण में आप जानते होंगे कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होती है, सूर्य के प्रकाश में उपस्थिति होती है, तो प्रकाश संश्लेषण में कुछ लोगों का कहना है ग्लाइकोसिस भी इसका ऑप्शन हो सकता है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ए, कवक मूल, कवक मूल किसके उदाहरण है? ठीक है, 59 का जो करेक्ट आंसर होगा वो सेकंड होगा, सहोपकारिता। 60, डीनाइट्रीकरण के लिए निम्न में से कौन जिम्मेदार हैं? तो 60 का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थ्री होगा आपका। ठीक है, ऑप्शन थ्री करेक्ट होगा। अ, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एट्रोपा बेलेडोना के किस भाग से बेलेडोना औषधि जो प्राप्त होती है? तो ठीक है, 61 का करेक्ट आंसर होगा आपका जड़ से। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 62, जूट प्राप्त होता है, तो जूट किससे प्राप्त होता है आपको ये बताना था इसमें, तो करेक्ट आंसर होगा कार्कोरस कैप्सुलेरिस। ठीक है, ऑप्शन टू करेक्ट है इसका, बासठ का दो नंबर। फिर अगला है, रुई या कपास प्राप्त होती है, कहाँ से प्राप्त होती है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा गासिपियम से, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा इसका। ठीक है, चौंसठ देखिए, कंपोजिटिक कुल में पुष्प होता है, इसमें से कुछ ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, तो इसका करेक्ट आंसर होगा थ्री। पैंसठ देखिए, कोकीन प्राप्त होता है, कोकीन कहाँ से प्राप्त होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर होगा, एरिथ्रोजाइलम पौधे से, ठीक है, कोकीन यहाँ से प्राप्त होता है। सिक्सटी फाइव का आपका फोर ऑप्शन सही है। फिर सिक्सटी सिक्स देखिए, निम्न यौगिकों में से शून्य ध्रुव द्विध्रुव आघूर्ण वाला यौगिक है। छाछठ का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री होगा, बी एफ थ्री। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, परमाणु क्रमांक और आवर्त सारणी में स्थिति को ध्यान में रखते हुए निम्न तत्वों का बढ़ते धात्विक लक्षण का सही क्रम है। तो सिक्सटी सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा वो टू ऑप्शन होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फोटोकेमिकल स्मोक का मुख्य अवयव है। सिक्सटी एट में ऑप्शन फोर होगा सही, क्योंकि इसमें जो है आपका एन ओ टू भी होता है और पैन भी होता है, तो ऑप्शन फोर इसका सही होगा, ठीक है। ये जो हम आप आंसर की आपको बता रही हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड है, थोड़ा बहुत इसमें एरर हो सकती है क्योंकि ऑफिशियल आंसर की जो है बहुत जल्द जारी होगी, तो ऑफिशियल उत्तर कुंजी जैसी जारी होती है तो हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको अपडेट कर दिया जाएगा कि ये उत्तर कुंजी आ गई है, आप लोग उससे अपना मैच करवा सकते हैं। एक दो क्वेश्चन इधर उधर हो सकते हैं। अगला देखिए सिक्सटी नाइन है, मीथोमोग्लोबिनीमिया नामक बीमारी किस कारण होती है? सिक्सटी नाइन, तो इसका ऑप्शन होगा पीने के पानी में नाइट्रेट्स की अधिक मात्रा से, ऑप्शन ए करेक्ट है। सेवेंटी में देखिए ये अभिक्रिया है, इसमें बताना है सबसे अधिक ऊर्जा किसमें जरूरत पड़ेगी, तो इसका ऑप्शन टू करेक्ट होगा। निम्न दर्पणों में से कौन सा वाहनों के अग्रदीपन यानी हेडलाइट में प्रयोग किया जाता है? तो हेडलाइट की बात करें तो हेडलाइट में अवतल दर्पण प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए सेवेंटी टू देखिए, पदार्थ एक पदार्थ की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर घटती पाई गई, पदार्थ कैसा है, कौन सा पदार्थ है? तो सेवेंटी टू जो होगा ये आपका इसमें होगा सिलिकॉन, ठीक है, सिलिकॉन एक सेमी कंडक्टर होता है, सेमी कंडक्टर। चलिए देखिए तिहत्तर देखिए, निम्न में से कौन सा ग्राफ किसी वस्तु के स्वतंत्र गति से गिरते हुए त्वरण एवं टी को दर्शाता है, यानी स्वतंत्र गति से गिरते हुए त्वरण एवं टी संबंध को दर्शाता है। तो इसका ऑप्शन आपका जो होगा तिहत्तर नंबर पे एक होगा, ठीक है। एक्सेलरेशन जो होता है लगभग जो ए, लिया जाता है जी होते वैसे तो वेरी करता है हर जगह, स्मॉल जी जो होता है, लेकिन जो हम लोग गतियाँ देखते हैं रियल लाइफ में इसके लिए जी एक तरीके से कांस्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर जी की मान जो बहुत ज़्यादा नहीं बदलती है, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा आपका। चलिए बढ़ते हैं आगे, एक किलोबाइट बराबर है तो दस से चौबीस बाइट के बराबर होता है, ऑप्शन ए करेक्ट है। निम्नलिखित में किसकी आवृत्ति अधिकतम होती है? पचहत्तर नंबर में बताना तो चार ऑप्शन का सही होगा, एक्स किरणें।
एक कार्य एक निश्चित दूरी की ये वाला क्वेश्चन था इसमें, तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका होगा दो, हरात्मक माध्य, ठीक है, यानी हार्मोनिक मीन। वो कौन सा ताप है जिस पर सेल्सियस फ़ारेनहाइट तापमान का जो पैमाना समान होता है, तो माइनस चालीस होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग प्रशीतन में किया जाता है, तो फ्रियान गैस होती है जिसका प्रयोग प्रशीतन में किया जाता है, फ्रियान। एम्पियर घंटा किसका मात्रक है, सेवेंटी नाइन में, तो एम्पियर घंटा जो होता है विद्युत मात्रा का मात्रक होता है, ठीक है। अगला देखिए, एक दिष्ट धारावाही चालक के चारों तरफ उत्पन्न क्षेत्र होता है, तो अस्सी का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन फोर, ठीक है, ई तथा बी दोनों। एक धारावाही चालक के चारों ओर जो उत्पन्न क्षेत्र होता है तो ई तथा बी दोनों। अगला है, जंतुओं के वर्गीकरण के दृष्टिकोण से निम्न में से कौन से जंतुओं का समूह सही है। इक्यासी का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन तीन होगा, ठीक है, ये वाला। अमीबा है, अमीबा क्या है, तो अमीबा जो आपको बताना है एक कोश की प्रोटिस्ट है, ऑप्शन फोर सही है। नाल तंत्र की उपस्थिति फाइलम विशिष्ट लक्षण होता है, तिरासी क्वेश्चन है ये, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पोरीफेरा, ठीक है, पोरीफेरा। चौरासी देखिए, लंबी वायु छिद्र युक्त अस्थियां तथा वायु थैलियों से युक्त फेफड़े इस वर्ग का लक्षण है। चौरासी का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन फोर पक्षी। पचासी लाभदायक कीट है, तो लाभदायक जो कीट है वो आपका ऑप्शन फोर है एपिस। रेशम के कीड़े का पालन पोषण कहलाता है, क्या कहलाता है, तो रेशम के कीड़ों का जो पालन पोषण होता है वो सेरीकल्चर कहलाता है। शरीर को श्वसन केंद्र उपस्थित होता है, तो कहाँ पर श्वसन केंद्र उपस्थित होता है, तो इसका सही आंसर होगा ए ऑप्शन मस्तिष्क के मेडुला में, ठीक है। अगला देखिए, हेनले का लूप संबंधित है, तो हेनले का जो लूप संबंधित है वो उत्सर्जन से संबंधित है। फिर लिखा है मनुष्य के शरीर का ब्लड बैंक कहलाता है, तो मनुष्य के शरीर का जो ब्लड बैंक होता है वो प्लीहा कहलाता है, ठीक है, जिसको इंग्लिश में स्प्लीन कहते हैं। पालिप और मेडूसा शरीर के वैकल्पिक रूप संघ के जंतुओं में उपस्थित होते हैं, तो नब्बे का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थ्री होगा। फिर लिखा है एन ओ पी एस के विद्युत ऋणात्मकता के मान निम्न में बढ़ते हैं, ठीक है, कैसे इनका ऑर्डर लगाना था, ये आपको इक्यानवे का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन फोर होगा। बानवे क्वेश्चन है, इसमें बताना था आपको कि असत्य कथन आपको बताना है, ठीक है, बानवे में। तो असत्य कथन जो है वो आपका यहाँ पर सेकंड वाला है, ये असत्य है, बाकी सब सत्य हैं ये। तो अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, ठीक है, ऑप्शन बी।
चलिए देखिए लिखा है एक्स ई या फिर सिक्स में एक्स ई का संकरण है तिरानवे है, तो तिरानवे का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन टू होगा आपका S P three D three. फिर बढ़ती विद्युत ऋणात्मकता का सही क्रम ये बताना था आपको, तो इसका सही उत्तर होगा आपका फर्स्ट वाला, ठीक है, फर्स्ट यानी ए ऑप्शन जो है आपका ये सही हो जाएगा। पंचानवे, इसमें थोड़ा सा डाउट है, इस वजह से अभी इसका आंसर आपको नहीं बता पाएंगे, तो इसको हम कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका आंसर जो भी होगा वो आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। छियानवे देखिए, विषाणु के किस गुण से उसके आजीवित अजीवित होने का आभास होता है, तो छियानवे का जो सही उत्तर होगा आपका चौथा ऑप्शन होगा, क्योंकि विषाणु क्रिस्टल बनाए जा सकते हैं। सत्तानवे देखिए, खेत में नोस्टोक की उपस्थिति सहायक होती है, ठीक है, तो सत्तानवे का जो करेक्ट उत्तर होगा आपका वो होगा ऑप्शन फोर, नाइट्रोजन चक्र में। अट्ठानवे, निम्न में से कौन सा ना तो प्रोकैरियोटिक है और ना ही यूकैरियोटिक, तो अट्ठानवे जो क्वेश्चन है उसका सही उत्तर होगा ऑप्शन टू पीएमवी। निन्यानवे देखिए, किस दशा में गुणसूत्रों की दोनों भुजाएं समान होती है, ये आपको बताना था, तो सही उत्तर होगा ऑप्शन वन मध्य केंद्रीय। आत्मघाती थैली कौन होता है, तो लाइसोसोम होता है आत्मघाती थैली, ऑप्शन टू करेक्ट है। फिर बताना था आयरन की अयस्क कौन सी नहीं है, जिसमें आपको बताना था तो पीटेलाइट जो होता है ये आपका आयरन का जो अयस्क है वो नहीं होता है। अगला क्वेश्चन इसमें सुमेलित सुमेलित नहीं है ये बताना था, तो जो सुमेलित नहीं है, तीन सुमेलित होंगे एक सुमेलित नहीं है, तो इसका आंसर होगा दो, शोल्डर ये वाला जो है ऑप्शन आपका ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये करेक्ट आंसर होगा। तो एक सौ तीन है, लिखा है कि सबसे स्थायी कार्बोनियम मूलक देता है, कौन देता है, तो इसका आंसर हो जाएगा तीन, ठीक है, ये वाला ऑप्शन तीन सही है। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो इमली में आप लोग जानते हैं टार्टारिक अम्ल पाया जाता है, तो ये आपका सही हो जाएगा टार्टारिक अम्ल। फिर एक सौ पाँच क्वेश्चन देखिए, इसका दूसरा ऑप्शन सही है, एक सौ पाँच का दूसरा ऑप्शन सही है ये वाला। एक सौ छः में देखिए, एक सौ छः में तांबे के डिस्क में एक छेद है, यदि डिस्क को गर्म किया जाता है, ठीक है, तो छिद्र का आकार पर क्या फ़र्क पड़ेगा, तो छिद्र का आकार जो है बढ़ जाएगा। एक नैनोमीटर तुल्य होता है, किसके तुल्य होता है, तो एक नैनोमीटर में आप लोग जानते हैं दस की पावर माइनस नौ मीटर होते हैं, लेकिन जब सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे दस की पावर माइनस सात आ जाएगा उसको, ठीक है। फिर ऊष्मीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ठीक है, थर्मल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलने के लिए किसका योग किया जाता है, तो ये आपका थर्मोकपल का यूज किया जाता है, यानी ऑप्शन थ्री सही है इसका। निम्न में से कौन सा असंरक्षी बल है, तो असंरक्षी बल की बात करें जो विस्कस फोर्स होता है ये आपका असंरक्षी बल है, श्यान बल।
110 लास्ट क्वेश्चन है, शेर की दहाड़ में होता है, क्या होता है? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो शेर की दहाड़ में जो होता है अधिक तीव्रता होती है लेकिन तारत्व उसका कम होता है, इसलिए आवाज़ मोटी होती है और बहुत तेज़ होती है, ठीक है। तीव्रता के कारण जो होता है वो तेज़ होती है और तारत्व के कारण उसकी आवाज़ मोटी होती है। इतने विज्ञान के क्वेश्चन आए थे। अब हम बढ़ते हैं साइंस के क्वेश्चन, सॉरी मैथ के क्वेश्चन की तरफ। तो मैथ के क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर हमने ऑलरेडी आंसर टिक की हुए, मैथ जो है हमारे एक दूसरे सर हमें पढ़ाते हुए उन्होंने टिक करके यहाँ पर भेजा हुआ है। तो जहाँ पर टिक देख रहे होंगे तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये करेक्ट आंसर है। एक वर्ग के अंतर्वृत्त का ये वाला क्वेश्चन सही है, ए ऑप्शन सही है। ये जो टेबल बनी है प्राप्तांक और छात्रों की संख्या वाली, इसमें बताना था कि 40 से 40 से कम प्राप्तांक वाले छात्रों का प्रतिशत है, तो ऑप्शन 3 सही है इसका, ठीक है। जो रेड कलर से ठीक है वो सही है। इस क्वेश्चन में ऑप्शन 2 सही है। इसके बाद ये देखिए, एक चतुर्भुज की रचना करने के लिए न्यूनतम कितने स्वतंत्र आंकड़ों की आवश्यकता होती है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही है 3, मतलब, अ, 3 इसका आंसर आएगा, ऑप्शन 1 सही है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। ये क्वेश्चन दिया था, इसमें बताना सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, ठीक है। तो सबसे बड़ी संख्या जो आपकी होगी 0.9 होगी, तो ये सही आंसर होगा इसका। देखा एन के कितने वास्तविक मानों के लिए इस समीकरण के अनुसार इसका हल संभव है, तो एक्चुअली जिसको हल करोगे आप लोग तो इमेजिनरी आपको मिलेगा, ठीक, एन के इमेजिनरी मिलेगा। इमेजिनरी का मतलब होता है यहाँ पर हल जो है वो शून्य होंगे, कोई भी हल नहीं होगा, इमेजिनरी आएगा यहाँ पर, काल्पनिक। फिर यह है, यदि दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याओं का अंतर 2 है और उनके एक दूसरे को बाह्यता स्पर्श करने की वाला क्वेश्चन था, इसका आंसर होगा ऑप्शन 4 5। इसके बाद ये क्वेश्चन था, इसमें ऑप्शन 1 करेक्ट आपका आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए 119 नंबर का है, इसमें आपका ऑप्शन 3 सही है, ठीक है। आप लोग हल कर लीजिएगा, ये हल करके ही हम आपको बता रहे हैं। ये गुणनखंड वाला था क्वेश्चन इसमें, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 4 होगा। इसके बाद देखिए 121 क्वेश्चन देखिए, इसमें आपका ऑप्शन 1 सही है, 121 में ऑप्शन 1 सही है, 122 में ऑप्शन 1 सही है, 123 इसमें यदि कोई मालिक अपने कर्मचारियों की संख्या दस अनुपात नौ के अनुपात से कम करता है तो ऑप्शन 1 इसका सही हो जाएगा, ठीक है। फिर ए प्लस बी अनुपात बी अनुपात सी वाला क्वेश्चन था, इसका तीसरा ऑप्शन सही है, सात अनुपात पाँच अनुपात नौ। एक सौ पच्चीस में इसका आंसर हो जाएगा 150 अंश, ठीक है। चलिए 126 देखिए, इसका भी आपका ये दूसरा ऑप्शन सही है, ठीक है। जितने रेड कलर से टिक है इसमें सही वाले। फिर लिखा है व्यंजक ये इसका महत्तम मान कितना हो सकता है, तो इसका महत्तम मान ये ऑप्शन 3 सही है। फिर एक वृत्त की जीवा इसकी त्रिज्या के बराबर ये क्वेश्चन था, तो इसका आंसर ये ऑप्शन सी है, इसमें 150 डिग्री। एक शंकु और एक अर्धगोले के समान आधार वाला क्वेश्चन था, इसका अनुप-, सही उत्तर होगा दो अनुपात एक। ये इसका आपको लासा लेना था, लघुत्तम समापवर्त निकालना था, तो इसका लघुत्तम समापवर्त निकालोगे, ठीक है, तो यहाँ पर आएगा बीस बाई थ्री। चलिए यह क्वेश्चन है, समीकरण दिया गया था, इसमें ऋणात्मक मूल दो अनुपात तीन के अनुपात में दिए गए हैं, तो पी का मान बताना था, तो इसका आंसर होगा पंद्रह। यदि किन्हीं दो गुणोत्तर संख्याओं दो संख्याओं ए और बी का समांतर माध्य इतना, गुणोत्तर माध्य इतना आए तो बताना था ए और बी कितना होगा, तो ए बराबर बी आएगा आपका। ये क्वेश्चन है, यदि तीन बिंदुओं ओ ए के निर्देशांक ये हैं तो इसमें करेक्ट आंसर होगा जो आपका सेकंड ऑप्शन होगा। दो सिक्के एक साथ उछालने पर एक भी हेड के न आने की प्रायिकता कितनी होगी, तो एक बटे चार होगी। यदि zero is less than N is less than one तो सत्य नहीं है, कौन सा सत्य नहीं है, तो ये सेकंड ऑप्शन आपका जो है ये उत्तर हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर ये क्वेश्चन एक छत्तीस है, यदि टू की पावर एक्स बराबर थ्री की पावर ए बराबर एक्स पावर प्लस जेड हो तो इतने का मान क्या होगा, तो एक बटे तीन होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर एक सैंतीस देखिए, यदि दो संख्याओं का गुणनफल बत्तीस है और यदि इन संख्याओं का औसत जो है छः है तो इन संख्याओं के घनों का योगफल होगा, तो पाँच सौ छिहत्तर इसका आंसर हो जाएगा। एक सौ अड़तीस देखिए, एक सौ अड़तीस में आपका ये वाला क्वेश्चन सही है, ठीक है, पहला option. Sine theta minus cos theta का अधिकतम मान कितना होगा, तो अधिकतम मान देखिए यहाँ पर जो है वो आपका रूट टू होगा। इक्कीस मजदूर किसी दीवार को पच्चीस दिनों में बना सकते हैं, तो ये वाला क्वेश्चन तो इसका आंसर हो गया पंद्रह दिन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ये क्वेश्चन था, इसका जो करेक्ट आंसर होगा पचहत्तर डिग्री होगा, ठीक है। आ, फिर यहाँ पर क्वेश्चन है, एक पासे को एक बार फेंकते हैं, चार से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता एक बटे तीन हो तो चार के बराबर अथवा उससे छोटी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता होगी, इसका ये वाला आंसर सही है दो बटे तीन। अगर आपको क्वेश्चन लिखना हो तो वीडियो को पॉज कर लीजिए और क्वेश्चन वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन को लिख सकते हैं, हल कर सकते हैं, उसके बाद अपना आंसर मिला सकते हैं। वैसे तो आपके पास जो है पेपर खुद ही होगा, उससे आप अपना कंपेयर कर सकते हैं। तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त के अंदर बने सबसे बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा तो नाइन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। ये वाला क्वेश्चन था, इसका आंसर टू होगा। इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन था, तो इसमें बताना था कि पी बटे क्यू का रूप है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन चौथा। एक व्यक्ति अपने सामान को उसके क्रय मूल्य से तीस परसेंट अधिक अंकित करता है, तो इसका आंसर आएगा हानि नाइन परसेंट, ठीक है। इसके बाद ये क्वेश्चन यहाँ पर है, बीजी व्यंजक, तो ये वाला क्वेश्चन था, इसमें आपको घात बताना था, तो घात इसमें होगा छब्बीस, ठीक है। फिर आगे अल्फा बीटा समीकरण इसके मूल हैं और अल्फा बाई टू और टू बीटा इस समीकरण के मूल हैं, तो आर का मान कितना होगा, तो ये आपका ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए एक सौ उनचास, एक सौ उनचास का माइनस फाइव बाई टू सही होगा, और इसको एक सौ पचास, एक सौ पचास को जब हल करने के पहले हमें लग रहा था कि ये वाला आंसर सही होगा, लेकिन इसका आंसर ऑप्शन वन है, ठीक है। तो यहाँ पर पूरे हमने सौ क्वेश्चन आपसे डिस्कस किए हैं, ठीक है। Math science कंप्लीट क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किए हैं, और जीएस के क्वेश्चन I think आपने मिला लिए होंगे, जीएस नॉर्मली था, फिर भी अगर कोई दिक्कत होती है तो आप लोग जो है बताइएगा, उसका अलग से वीडियो बना देंगे जीएस का। और अगर आप ये क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम में ज्वाइन करके। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। हो सकता है एक दो क्वेश्चन यहाँ पर गलत हो जाएँ, तो हमने हिसाब से अपने हिसाब से जो है आंसर की सही दी है, फिर भी आयोग कुछ ना कुछ जो होता है वो थोड़ा बहुत चेंज तो आता ही है आयोग के आंसर की में, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग देख लीजिए, अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अपना ये जरूर बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा, ठीक है, अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।